हेलो दोस्तों आप सभी को गुलाब जामों जैसी मिठी मिठी नमस्कार और उसी के साथ आप लोगों का स्वागत है मार्किट के पैच अप जा ब्रेक अप सो में आज के दिन हम डिसकस करेंगे एक तो हमारी कल के लिए क्या important levels निकल कर आते हैं मार्किट में उन्हें study out करने कोशिश करेंगे और इस weekly basis पर क्या रहेंगे important level उन्हें हम study out करने कोशिश करेंगे और उसी के साथ कल के दिन ना तो किसी IP की closing है ना ही listing तो वहाँ पर तो हमारी लि पन होने वाले हैं अगर हम सबसे पहले फ्राइडी के दिन का FIA और DIA डाटा चेक आउट करते हैं तो वहाँ पर DIA ने 690 क्रोड की buying करी है और वहीं पर FIA ने 2390 क्रोड की selling करी है नेट में selling का figure होने वाला है अब अगर हम मार्किट की बात करते हैं तो जैसा कि हमारी बात भी थी कि 22,780 हमारे लिए important resistance होने वाला है मार्किट खुलती है हमारे resistance के पास जहां पर हमारी entry होती है put में और वहां से हमें immediate सिद्धा खीच के नीचे की side अच्छी खासी move मिल चुकी थी और अगर हमारी यहां पर entry नहीं हुए थी तो हमने discuss किया था कि अगर ये level कटा तो हमें फिर से नीचे की side की move मिलेगी और आई हो कि जब भी एक single side की move पकरता है तो हमें वहां पर एक अच्छा खासा मुनाफ़ा हो जाता है बट अब अगर हम कल के लिए market के लिए important levels की बात करते है और तो उससे पहले कल के भी mid cap, nifty और bank X की तो होगी expiry और उसी के सासर आप लोगों को mutual fund में जा issue हो रहा है segment में कि इसी भी तरिके कोई है requirement है जा आप लोग चाहते हो कि भीएंगे mutual fund distributor हम आपका पैसा manage करने में आपकी help करें चाहे वह SIP हो, HTP हो, SWP हो, booster, HTP हो जा लमसप amount हो तो आपको description में मेरा phone number मिल जाएगा आप उससे contact कर सकते हैं अब अगर हम कल के लिए important levels की बात करते हैं तो देख देखने को मिल सकता है बट अगर हम हमारे level के according देखते हैं तो अगर कल के लिए 2560 का level जे क्रोस होता है और sustain करता है तो में वहाँ पर 22700 तक के level देखने को मिल सकते हैं जे हमारे लिए immediate measure hurdle बना हुआ है और अगर इस level के उपर इस वार जाता है और sustain करता है एक घटा तो फिर जे हाई भी कटने की पूरी पूरी उमीद रहेगी और वहाँ से हमें उपर की side 200-300 point की move देखने को मिल सकती है अगर हम नीचली side बात करते हैं तो हमारे लिए important और major support रहेगा ये वाला 2350 का अगर जे level नीचे की side कटा तो हमें वाँपर नीचे की side की भी अच्छी move देखने को मिल सकती है बट अगर हमारी entry कहीं पर भी होती है हमारे levels के according तो हमारे लिए 30 point से ज़्यादा का stock plus नहीं होना चाहिए because अगर हमारे guest में वो trade जाते हैं तो हमें major loss ना हो बट personally मैं generally option buying को prefer नहीं करता हूँ और मैं personally खुद भी काम नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे इसे सबसे ज़्यादा वाहियार तरीका लगता है option trading में पैसे बनाने का बट अगर हम importantly देखते है weekly basis पर क्या रहेंगे important levels तो कभी भी अगर market अब हमें 22,230 के level के आसपास देखने को मिलती है तो वो हमारे लिए important area हो जाएगा जहांसे हमें bounce back आने की उमीद रहेगी बट इस level पर भी हमारा stop loss strict होना चाहिए ज्यादा नहीं बस 50 point का stop loss is more than enough यहाँ पर अगर मिलती है तो वहाँ पर stock specific action हम ध्यान में रख सकते हैं swing basis पर उपर की side buy जा सासों के उपर जब market जाएगी तब हमें वहाँ पर उपर की side की strength देखने को मिलेगी और नई rally के लिए market ready हो सकती है बट हमने यहाँ पर जितने भी points को study out किया है वो सिरुफ education learning और case study perspective किया है किसी भी तरीकी कोई इन्वेस्टमेंट टिप जा advice नहीं है फिर भी आप लोगों को कोई भी काम करना हो तो एक आर अपने financial advisor से consult करकी कीजिएगा तो देवी और सज्जनों उमीद आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को subscribe करें हर हर महादेव